हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड किए थे इंस्ट्रूमेंटल मेथड ऑफ एनालिसिस के, उसी का यूनिट फोर का सॉल्यूशन वीडियो लेके आए। Unit first second third already cover up हो चुका है, अगर आपने नहीं देखा हो इनका वीडियोस तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा जहाँ पे आपको नोट्स मिलेगा इन सबके। तो गाइस समझ लेते हैं यूनिट फोर के अंदर ओनली टू टॉपिक्स है, Gas chromatography और हाई परफॉर्मेंस लिक्विड Chromatography. इन दो में से एक क्वेश्चन लॉन्ग में पक्का बनना ही है। तो गाइस इन दो टॉपिक को कर लेने से आपका एक क्वेश्चन अच्छे से हो रहा है, तो अच्छे से इन टॉपिक को समझ लीजिए। Gas chromatography में क्या क्वेश्चन पूछेगा, तो principle, instrumentation, type, application, advantage, disadvantage, जो कि हम देख लेते हैं। तो नाम से ही पता चल रहा है Gas chromatography, यानी गैस का हम यूज करते हैं जो हमारा अननोन सैंपल है उसको सेपरेट आउट करने के लिए। तो गाइस जो गैस होगा वो as a mobile phase act करेगा और जो स्टेशनरी फेज होगा वो सॉलिड हो सकता है या लिक्विड हो सकता है। तो इसी से आपका जो principle है वो समझ आता है कि जितने भी Chromatography है दो principle पे फॉलो करते हैं, एक एडजॉर्प्शन हो गया और दूसरा यहाँ पे पार्टीशन Chromatography, इन दोनों पे ही फॉलो करते हैं। तो जब हम स्टेशनरी फेज अगर लिक्विड हुआ तो उस टाइम पे जो होगा वो पार्टीशन Chromatography पर फॉलो होगा, और अगर हमारा स्टेशनरी फेज सॉलिड हुआ उस टाइम पे एडजॉर्प्शन Chromatography पे फॉलो होगा। तो जब आप इसके टाइप्स देखोगे तो इसके टाइप्स में आप देखोगे कि यहाँ पे gas solid chromatography, gas liquid chromatography, दोनों के मोबाइल फेस के अंदर आप देखोगे तो गैस ही लेना हमें, और जो स्टेशनरी फेज होगा वहाँ पे चेंज होगा, गैस सॉलिड में सॉलिड होगा और गैस लिक्विड के अंदर लिक्विड होगा। तो इसी लिक्विड और सॉलिड की वजह से यहाँ पे जो इसके Chromatography है वो चेंज होगा। तो जो अगर मैं principle आपको बताऊं तो जो गैस लिक्विड Chromatography है उसके अंदर पार्टीशन Chromatography को फॉलो किया गया है और गैस सॉलिड के अंदर एडजॉर्प्शन Chromatography को फॉलो किया गया है। नॉर्मली क्या होता है जब हमारे सैंपल है, जब हम लोग इसको पुट आउट करते हैं इसके instrumentation के अंदर आप देख सकते हो, जब हम सैंपल को इंजेक्ट करते हैं अंदर के साइड में तो क्या होगा, यहाँ पे कॉलम पे पहुँचने से पहले ही इसका टेम्परेचर बहुत हाई होता है, जैसे यहाँ पे देख सकते हो 300 डिग्री सेल्सियस, जिसकी वजह से जो हमारा सैंपल होगा वेपराइज हो जाएगा और साथ ही हमारा जो गैस जो जा रहा है यानी मोबाइल फेज जाएगा वो उसके साथ मिक्स होकर के हमारे ट्रैवल करेगा इस कॉलम के अंदर। मतलब कॉलम के अंदर क्या प्रेजेंट है, स्टेशनरी फेज प्रेजेंट है, चाहे वो लिक्विड हुआ या सॉलिड हुआ। और उसके बाद फाइनली वो डिटेक्टर और जो हमारा रिकॉर्डर है वहाँ पे जाएगा। तो गाइस वो हम अभी आगे समझेंगे, थोड़ा सा instrumentation के समझ लीजिए क्या क्या है यहाँ पे। मोबाइल फेस हम यहाँ पे ले रहे हैं जो कि हमारा गैस लेंगे, कोई भी एच टू ले सकते हैं, एन टू ले सकते हैं और एच ई ले सकते हैं, यानी helium, nitrogen, hydrogen. Stationary phase के अंदर लिक्विड या solid according to chromatography, gas liquid gas solid में अलग होगा। तो फ्लो रेगुलेटर यानी हमारे पास कंट्रोलर होना चाहिए कि कितने फ्लो में जो हमारा मोबाइल फेस है उसको फ्लो करवाना है। और कॉलम बहुत तरह के होते हैं, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, capillary, packed, wall coated column. और ये जो कॉलम होते हैं ना ये बने हुए रहते हैं स्टेनलेस स्टील और ग्लास से, तो ये आपको याद रखना है। ओवन आपको मालूम है, डिटेक्टर, रिकॉर्डर। तो गाइस फाइनली अब हम देखते हैं इसके instrumentation.
जैसे कि गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, सैंपल को इंजेक्ट करेंगे अंदर के साइड में, और जैसे ही इंजेक्ट करेंगे उसके बाद क्या होगा, वहाँ पे हमारा वो वेपराइज हो जाएगा तुरंत। और यहाँ पे जो गैस यूज़ करेंगे हीलियम, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन। तो गाइस सबसे पहले ये समझिए आपकी सैंपल इंजेक्शन यानी जो इंजेक्टर है वो इंजेक्ट करेगा, तो हमें सबसे पहले जो लिक्विड सैंपल है हमारे पास, अगर हम लोग लिक्विड ले रहे हैं एज अ सैंपल, तो जो थोड़ा सा अमाउंट में लेंगे उसको इंजेक्ट करेंगे और हाई टेम्परेचर होने की वजह से वेपराइज हो जाएगा। उसके बाद जो गैस हम लेंगे एन टू एस टू, ये जितने भी गैस है ना वो अनरिएक्टिव है, तो और इनर्ट गैस भी हम बोलते हैं, जो कि अदर गैसेस के साथ रिएक्ट नहीं होगा, यानी जो सैंपल वेपराइज होगा गैस फॉर्म हो जाएगा तो उसके साथ वो इंटरेक्ट ना करे। उसके बाद फाइनली सेपरेशन होगा कॉलम के अंदर। कैसे होगा वो आप थोड़ा सा समझिए। जो कॉलम है वो किस चीज़ का बना हुआ है, अभी मैंने आपको बताया ग्लास या स्टेनलेस स्टील का। तो जो कॉलम है वो कंटेन करता है हमारा स्टेशनरी फेस, लिक्विड वाला गैस लिक्विड Chromatography में, सॉलिड वाला गैस सॉलिड Chromatography में। तो जब अगर आप मान लीजिए हम यहाँ पे कर रहे हैं गैस लिक्विड Chromatography, तो जो लिक्विड हम यूज़ करेंगे उसका बॉइलिंग पॉइंट एकदम हाई होना चाहिए, बिकॉज अभी मैंने आपको बताया ओवन का टेम्परेचर हाई होता है जिसकी वजह से वो वेपराइज हो जाएगा, इसलिए जो लिक्विड होगा उसका बॉइलिंग पॉइंट हाई होना चाहिए, जैसे कि सिलिकॉन ग्रीस का हम यूज़ करते हैं। द वेपराइज सैंपल इज, जो हमारे पास वेपराइज सैंपल है वो मिक्स होगा किसके साथ, मोबाइल फेस के साथ, और वो स्टेशनरी फेस के ऊपर से फ्लो करेंगे। अब वहाँ पे आपको थोड़ा सा ये समझना है कि जो कंपाउंड्स जो एब्जॉर्ब करेंगे, मतलब जो हमारे पास सैंपल था वेपराइज फॉर्म में, और ये समझ ले कि ये स्टेशनरी फेस है, ये स्टेशनरी फेस हो गया, यानी कॉलम जो आपको मैंने बताया था, तो ये हो गया स्टेशन स्टेशनरी फेस। इसको मैंने जूम कर दिया, जूम करने के बाद कुछ इस तरह से दिख रहा है। उसके बाद जो हमारे पास वेपर थे और जो हमारे पास मोबाइल फेस था, ये जब इसके अंदर से जाएंगे ना तो जो कंपोनेंट है सैंपल के यानी गैस फॉर्म में, वो इस जो स्टेशनरी फेस है उसके साथ कैसा बिहेव कर रहा है। अगर ज़्यादा अट्रैक्टिव है यानी मोर एफिनिटी शो कर रहा है तो उस टाइम पे क्या होगा, ज़्यादा टाइम देगा उसके पास, मतलब जो हमारा कंपोनेंट है सैंपल का वो ज़्यादा टाइम देगा स्टेशनरी फेस को, जिसकी वजह से उसका रिटेंशन टाइम जो है वो ज़्यादा हो जाएगा। अगर वो कंपोनेंट कम एफिनिटी वाला है, स्टेशनरी फेस के साथ कम लगाव है, तो उस टाइम पे वो कम टाइम देगा और उसका रिटेंशन टाइम कम होगा। तो गाइस जो फर्स्ट पास हो जाएगा यानी जल्दी से पास हो रहा है, यानी उसका पीक जो होगा फास्ट होगा। थोड़ा सा और अच्छे से समझिए, जो कंपाउंड्स निकल जा रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो, जैसे इस कॉलम से निकल जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, डिटेक्टर के पास, तो इसको एल्यूट कहते हैं। तो फास्ट एल्यूट कौन करेगा, ऐसे कंपाउंड जो लेस एफिनिटी शो करते हैं यहाँ पे स्टेशनरी फेज के साथ। तो अगर कम एफिनिटी हुआ तो तुरंत निकलेंगे, या फिर ऐसे कंपोनेंट जिनका बॉइलिंग पॉइंट कम हुआ, सैंपल के अंदर कंपोनेंट जिनका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा वो भी और ये भी पहले निकलेंगे, तो ये फर्स्ट पीक शो करेंगे हमारे ग्राफ में। आप देखोगे तो जो फर्स्ट पीक होगा वो इन्हीं का होगा। अब इनका रिटेंशन टाइम कम है, ये याद रखना है आपको। और उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे सेकेंडरी वो होंगे जिनका ज़्यादा रिटेंशन टाइम होगा, जिनका बॉइलिंग पॉइंट जो होगा वो ज़्यादा होगा, और जो हाई एफिनिटी शो करते हैं स्टेशनरी फेज के साथ, तो उनका वाला जो होगा वो सेकेंड पीक होगा। तो गाइस वही ये जो डिटेक्टर है वही डिटेक्ट करने का काम करते हैं, और उसके बाद सेंड कर देते हैं रिकॉर्डर को, ताकि वो अपना जो है वो ग्राफ शो करे। ग्राफ जो शो होता है वो इंटेंसिटी और अपॉन टाइम इसके ऊपर शो करता है। और यहाँ पे जो कंपाउंड है मैंने आपको बता दिया, जो कंपाउंड जो कम स्टे करते हैं और ये वाले जो है वो ज़्यादा स्टे कर रहे हैं, इस वजह से बाद में इनका ग्राफ आ रहा है। तो गाइस इसका जो है वो आपसे एप्लीकेशन पूछा जाएगा, तो एप्लीकेशन आप यहाँ पे देख सकते हो और यही सब बता सकते हैं एनालाइज करने के लिए। फूड जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड, विटामिन्स और पॉल्यूटेंट्स जैसे कि फॉर्मेल्डिहाइड, बेंजीन, कार्बन मोनोऑक्साइड और सेपरेशन और आइडेंटिफिकेशन वॉलेटाइल मटेरियल्स के लिए जैसे नेचुरल और सिंथेटिक पॉलीमर। तो गाइस ये सब एप्लीकेशन आप इजीली पढ़ सकते हो और यही सब आपको बता देना है। और उसके बाद एडवांटेज डिसएडवांटेज है तो आप बता सकते हो। Provide rapid analysis, require small sample यानी कम सैंपल चाहिए होता है, और हाई क्वांटिटेटिव एनालिसिस यानी कितना क्वांटिटी है वो भी बताता है ये। और डिसएडवांटेज ये है कि limited to volatile substance separate out करने के लिए, और स्मॉल सैंपल की कैपेसिटी है इसके पास, और सैंपल मस्ट भी थर्मल स्टेबल होगा तभी ये काम करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। तो गाइस ये फाइनली ख़त्म होता है। सो गाइस अब हम समझते हैं हाई परफॉर्मेंस लिक्विड Chromatography. अब ये जो होता है इसमें हम लोग, आपको भी पता है, अननोन सैंपल को सेपरेट आउट करने के लिए किया जाता है। यानी एक तो हो गया ये सेपरेशन करने के लिए काम आता है। सेपरेशन के अलावा अगर हम बात करें तो आइडेंटिफाई करने के लिए कौन सा कंपाउंड प्रेजेंट है, और साथ ही यहाँ पे बताएगा आपको क्वांटिटी, कितने क्वांटिटी में वो प्रेजेंट है। तो हमने ये समझ लिया। अब ये समझते हैं कि यहाँ पे आप जैसे कि देख रहे हो हाई परफॉर्मेंस लिक्विड Chromatography, ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, बिकॉज यहाँ पे आप समझ रहे हो हाई परफॉर्मेंस मतलब जो इसका आ, मैं आपसे बताऊं कि जो आ, रे, रेजोल्यूशन जो होता है वो बहुत अच्छा होता है। मतलब कि अगर आपके पास दो कंपाउंड है इसमें, जैसे कि आप ये समझ सकते हो दो कंपाउंड है, तो ये इजीली बहुत अच्छे से बारीकी से बताएगा कि ये अलग है, ये अलग है। मतलब इसका जो रेजोल्यूशन होता है बहुत अच्छा होता है। इसके अलावा जो इसका principle है वो समझते हैं। principle दोनों पे ही काम करेगा, एब्जॉर्प्शन पे भी, एब्जॉर्प्शन पे भी और साथ ही यहाँ पे पार्टीशन पे भी, दोनों पे ही काम करेगा, बिकॉज जो स्टेशनरी फेज है उस पर डिपेंड करता है दोनों ही। तो principle आपको समझ आ चुका है। और जो स्टेशनरी फेज होगा वो सॉलिड हुआ तो उस टाइम पे हमारा सॉलिड अगर हुआ तो एड्सॉर्प्शन Chromatography पे, अगर लिक्विड होता है उस टाइम पे पार्टीशन Chromatography पे। ये क्लियर हो गया। अब मैं आपको इसका instrumentation समझाता हूँ, बहुत अच्छे से आपको समझ आएगा जिससे ये पूरा HPLC। तो सबसे पहले आपका जो होता है वो सॉल्वेंट रिजर्वॉयर होता है। तो गाइस आई थिंक अब सही से चलेगा। यह हमारे पास जो होता है वो सॉल्वेंट रिजर्वॉयर होता है। अब ये जो सॉल्वेंट रिजर्वॉयर आप देख रहे हो यही तो है हमारा मोबाइल फेस। अब ये जो मोबाइल फेस आप देख रहे हो ये कंटेन करता है नाइन्टी परसेंट वाटर को और टेन परसेंट कंटेन करता है ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, जैसे मीथेनॉल आप बोल सकते हो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट। अब इसका आप नेचर समझ सकते हो, ये मतलब वाटर इसके अंदर प्रेजेंट है जिसकी वजह से ये हाइड्रोफिलिक नेचर का है। और HPLC जो ये काम करता है ना, ये on the basis of polarity separation करता है, पोलर वाले और नॉन पोलर वाले। पोलैरिटी, पोलर जो होते हैं वो वाटर लविंग नेचर के होते हैं और जो नॉन पोलर होते हैं वो वाटर हेटिंग यानी हाइड्रोफोबिक होते हैं। तो वो अभी मैं आपको और अच्छे से यहाँ पे समझ आएगा। तो रिजर्वॉयर जो होता है वो यहाँ पे प्रेजेंट होता है। इसके अलावा यहाँ पे हम लोग इसको प्रोवाइड करवाते हैं 480 एटमॉस्फेयर प्रेशर जिससे ये पास हो। और उसके बाद आप देखोगे यहाँ से इंजेक्टर होगा यहाँ पे, जहाँ से हम लोग सैंपल को इंजेक्ट करेंगे। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे इंजेक्टर बोल दो, सैंपल को इंजेक्ट करने के लिए सैंपल। और उसके बाद यहाँ पे आप आओ तो यहाँ पे मेन आपको मिलेगा जो इसका स्टेशनरी फेस है। स्टेशनरी फेस जो हम लेंगे ना यहाँ पे वो होगा सिलिका। यहाँ पे जो है वो सिलिका, और ये पैक्ड कंडीशन में एकदम पैक किया हुआ रहता है। सिलिका जो होता है इसको हम लोग जो इसका नेचर है हाइड्रोफिलिक हाइड्रोफोबिक वो चेंज कर देते हैं मॉडिफाई करके लैब के अंदर। तो गाइस ये हो गया। इसके अलावा आपके पास यहाँ पे डिटेक्टर होगा और जस्ट डिटेक्टर के नीचे की साइड में एक कलेक्टिंग ट्यूब होगा जहाँ पे कलेक्ट होगा जो भी आएंगे यहाँ से सैंपल। और इसके बाद डिटेक्टर के बाद ऊपर के साइड में जो हमारे पास रिकॉर्डर यानी जो भी ग्राफ दिखाएगा। तो गाइस ये हो गया इसका कंप्लीट जो है instrumentation. अब यहाँ से आप थोड़ा सा समझिए, जो हम सैंपल देंगे वो सैंपल आएगा यहाँ पे, और जो मोबाइल फेस है वहाँ से हमारे पास ये सॉल्वेंट रिजर्वायर ये आएगा, आपस में आने के बाद मिक्स होगा, मिक्स होने के बाद जो ये सिलिका देख रहे हो यहाँ इसके ऊपर से जाएगा। अब क्या होगा कि जो हमारा सैंपल है, सैंपल में आपको भी पता है जो भी कंपाउंड्स पोलर नेचर के होंगे, कुछ पोलर होंगे और कुछ नॉन पोलर होंगे। नॉन पोलर तो जो पोलर वाले होंगे यानी वो वाटर लविंग नेचर के हैं, वाटर लविंग नेचर के हैं मतलब कि वो जो हमारा मोबाइल फेस है वो भी वाटर लविंग नेचर का है, और यहाँ पे जो सिलिका है वो हाइड्रोफोबिक नेचर का है, तो वो वाटर हीटिंग यानी यहाँ से आएगा वो अटैच नहीं होगा, वो डायरेक्ट क्या करेगा वाटर लेकर के उसको निकल जाएगा डिटेक्टर से, डिटेक्टर डिटेक्ट करके पहला पीक आपको दे देगा।
फर्स्ट पीक आपको मिल गया और यहाँ पे कलेक्ट हो गए जितने भी वो वाटर लविंग नेचर के इसके अंदर यानी पोलर सैंपल के अंदर कंपोनेंट्स है वो सब आ गए। देखा कितना अच्छा प्रोसेस है। उसके अलावा जो नॉन पोलर वाले होंगे ना वो इसके साथ बॉन्ड फॉर्म कर लेंगे। ये जो आप देख रहे हो इसके अंदर बॉन्ड फॉर्म कर लेंगे। सैंपल में हम कुछ भी ले सकते हैं, जैसे कि ब्लड का कंपोनेंट, बैक्टीरिया टॉक्सिन्स हो गया, प्लांट टॉक्सिन, कुछ भी हम ले सकते हैं। उसके अंदर कुछ भी पोलर नॉन पोलर होगा तो नॉन पोलर वाले जब इसके साथ बॉन्ड फॉर्म करेंगे तो मोबाइल फेस के अंदर आप देख रहे हो टेन परसेंट ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, तो क्या करेंगे जो ये वाटर का लेवल है अब इसको चेंज कर देंगे। ये टेन से क्या करेंगे ट्वेंटी कर देंगे, थर्टी फोर्टी। अब इसका जो है ऑर्गेनिक सॉल्वेंट वो बढ़ जाएगा और जो वाटर कंटेंट होगा ये डिक्रीज हो जाएगा, जिसकी वजह से अब ये हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफिलिक तो था ही, हाइड्रोफोबिक नेचर का बन गया। अब ये हाइड्रोफोबिक नेचर का बन गया, डैट मीन्स जहाँ पे ये बॉन्ड फॉर्म हुए हैं उसको लेकर के अब निकल जाएगा, यानी हम उसको कलेक्ट आउट कर लेंगे और ये जो है वो सेकेंड पीक आपको दे देगा। तो गाइस ये आपको समझ आ गया अच्छे से। रिटेंशन टाइम अगेन आपको समझ आ गया, जो फर्स्ट वाला था पोलर नेचर के थे वो तुरंत निकल गए, उनका रिटेंशन टाइम बहुत कम था और ये फर्स्ट पिक उन्हीं का था, सेकंड वाला सेकंड वाले का था जिनका रिटेंशन टाइम ज़्यादा था। तो ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। सो गाइस अब इसके थोड़ा टाइप्स भी पूछे जाते हैं, तो टाइप्स में आप ये बता सकते हो, आई होप आपको दिख रहा हो। चलो, तो टाइप्स में आता है एक तो नॉर्मल फेज आता है। नॉर्मल फेज के अंदर कुछ नहीं होता, ये मेथड होता है जिसके अंदर हम लोग पोलर नॉन पोलर को अलग करते हैं। मतलब जो इसके अंदर मोबाइल फेज होगा ना वो होगा यहाँ पे नॉन पोलर नेचर का। ये अच्छे से आपको याद रखना है, मैं नॉर्मल वाले की बात कर रहा हूँ। और स्टेशनरी फेज जो होगा वो पोलर नेचर का होगा। और जो सेकंड इसका टाइप है वो होता है यहाँ पे रिवर्स्ड फेज। नॉर्मल फेज के बाद रिवर्स फेज की बात कर रहे हो। इसके अंदर जो मोबाइल फेज होगा वो रिवर्स कर दो, पोलर नेचर का होगा। और जो स्टेशनरी फेज होगा वो क्या होगा, वो नॉन पोलर नेचर का होगा। इसके अलावा जो थर्ड है वो है यहाँ पे साइज एक्सक्लूजन। तो गाइस जो ये थर्ड वाला आप देख रहे हो इसके अंदर हम लोग साइज के अकॉर्डिंग सेपरेशन आउट करते हैं पार्टिकल्स का। तो गाइस जिसमें हम लोग जो प्रोटीन्स होते हैं जो कि टर्सरी क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर प्रोटीन्स का हो गया, अमीनो एसिड्स का हो गया, तो उनको हम लोग सेपरेट आउट करते हैं। फोर्थ वाले की अगर हम बात करें तो वो है आयन एक्सचेंज। इसका हम यूज़ करते हैं एनायंस, कैटायंस, एनायन कैटायन को सेपरेट आउट करने के लिए। ये तो इसके टाइप्स हो गए। और आप एडवांटेज भी वही बता सकते हो कि ये जो है वो हाईली सिलेक्टिव होता है, इसका एक्यूरेसी अच्छा होता है, कम टाइम कंज्यूम करता है, मतलब फास्ट होता है, और जो सिंपल होता, सिंपल मेथड है तुरंत आपका हो जाएगा।
और जो है उसका डिसएडवांटेज भी आप बता सकते हो कि डिस, जो डिसएडवांटेज है वो ये है कि कॉम्प्लेक्स है, हाईली एक्सपेंसिव है, तो ये इसके डिसएडवांटेज हो गए। नोट्स आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे और आज आप यूनिट थ्री का आपको नोट्स मिल जाएगा और कल तक आपको यूनिट फोर का भी मिल जाएगा, तो उसका आपको टेंशन नहीं लेना। आई होप आपको ये जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।